Hello dear friends, H B online classes से स्वागत है। आज के वीडियो में बहुत ही महत्वपूर्ण और ख़ास जानकारी देने जा रहा हूं दोस्तों। आप सभी विद्यार्थियों के लिए बहुत ही बड़ा जानकारी है ये अब तक का। अपन जानने वाले हैं कि माइग्रेशन सर्टिफिकेट आखिर क्या होता है, इसका महत्व कब होता है और इसकी ज़रूरत कब पड़ जाती है और इसको हमको लेकर क्यों रखना चाहिए। माइग्रेशन सर्टिफिकेट दोस्तों एक्चुअली में एक ट्रांसफ़र सर्टिफिकेट जैसा ही, एक स्थानांतरण प्रमाण पत्र के जैसा ही एक प्रमाण है, है ना, जिसके द्वारा हम कोई भी स्टेट में जो है एडमिशन ले सकते हैं। और इसकी ज़रूरत कब पड़ती है, जब हम यूनिवर्सिटी चेंज करते हैं या कोई बोर्ड चेंज करते हैं। अपन आ, स्कूल की लाइफ की भी बात कर रहे हैं और कॉलेज की भी बात कर रहे हैं, अपन दोनों एक साथ बात कर रहे हैं। जैसे कि अपने को कोई बोर्ड चेंज करना है, सीजी बोर्ड से ओपन बोर्ड में जाना है, या अपन पढ़ रहे हैं यहाँ छत्तीसगढ़ में और अपने को अब दूसरे स्टेट में जाकर पढ़ाई करना है, तब यहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ती है। ठीक है, इसी प्रकार जो ओपन विद्यार्थी होते हैं और जिन लोग ओपन से पढ़ाई करते हैं उनको माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है कक्षा दसवीं हो चाहे बारहवीं हो, जब वो पास हो जाते हैं तो मार्कशीट के साथ उनको माइग्रेशन दिया जाता है। ठीक है, ये माइग्रेशन का महत्व ये होता है कि आप ओपन वाले कहीं पर भी एडमिशन लेते हैं तो आप चूँकि अलग बोर्ड से हैं, ये डायरेक्ट जो है दिल्ली बोर्ड से होता है, यानी कि national institute of open school से संबंध रखता है, तो ये अलग इंस्टीट्यूट है दोस्तों, ये कोई स्टेट बोर्ड नहीं है। यदि आप किसी स्टेट बोर्ड में या अपने किसी यूनिवर्सिटी कॉलेज में एडमिशन लेना है तो ओपन विद्यार्थियों को माइग्रेशन सर्टिफिकेट की ज़रूरत पड़ती है। बिना माइग्रेशन के जो दसवीं पास आउट है वो कक्षा ग्यारहवीं में एडमिशन नहीं ले सकते। इसी प्रकार जो बच्चे कक्षा बारहवीं से पास हुए हैं ओपन से, वो जो है फर्स्ट ईयर में बिना माइग्रेशन के एडमिशन नहीं ले सकते हैं। तो ये महत्व होता है माइग्रेशन का। माइग्रेशन क्यों लगता है इसका कारण मैंने बता दिया। जैसी ही हमारा स्टेट है या यूनिवर्सिटी है ये चेंज होता है, या कोई बोर्ड चेंज होता है, या हम यूनिवर्सिटी को डायरेक्ट एक यूनिवर्सिटी से किसी नए यूनिवर्सिटी में जब प्रवेश लेते हैं, एडमिशन लेते हैं, तभी हमको माइग्रेशन की आवश्यकता पड़ती है। यदि हम जो है एक ही बोर्ड से पास हो रहे हैं, जैसे कि हम सीजी बोर्ड से निकले और कहीं पर एडमिशन ले रहे हैं, तो वहाँ पर हमको माइग्रेशन नहीं लगता है। या हम ओपन परीक्षा दिला रहे हैं और पूरा बारहवीं भी ओपन, दसवीं भी ओपन और कॉलेज भी ओपन परीक्षा दिला रहे हैं, तो माइग्रेशन की आवश्यकता नहीं पड़ती है। माइग्रेशन की आवश्यकता सिर्फ एक ही शर्त पर पड़ता है, जब हम कोई भी स्टेट चेंज करते हैं या यूनिवर्सिटी या बोर्ड चेंज करते हैं। सीजी बोर्ड से राजस्थान बोर्ड चले गए, है ना, या महाराष्ट्र बोर्ड चले गए, यानी एक स्टेट से दूसरे स्टेट में या एक ज़िले से दूसरे, ऐसे जब हम ट्रांसफ़र हो जाते हैं तब वहाँ पर माइग्रेशन सर्टिफिकेट की आवश्यकता पड़ती है। ये भी एक स्थानांतरण प्रमाण पत्र के जैसा ही हाँ, एक प्रपत्र है जिसकी आवश्यकता स्टूडेंट को जो है कभी भी पड़ जाता है दोस्तों। अचानक आपका कहीं ट्रांसफ़र हो गया, एक दूसरे कॉलेज में एडमिशन लेना है, तो बिना माइग्रेशन के हमारा एडमिशन नहीं हो पाता है। तो ये महत्व होता है migration certificate का। और सबसे ज़्यादा बड़ा महत्व होता है ओपन विद्यार्थियों के लिए। मैं ऑल इंडिया लेवल पर बात कर रहा हूँ, जो भी बच्चे ओपन से दिला रहे हो, चाहे कोई भी स्टेट के हो, सीजी से हो, महाराष्ट्र से हो, माइग्रेशन जरूरी। जब आप लोग अभी बारहवीं वाले जब अपने स्कूल में जाएंगे, है ना, चाहे कोई भी स्टेट के हों, तो आपको आ, जो मार्कशीट है उसके साथ साथ आपको एक सर्टिफिकेट दिया जाएगा जिसे अपन माइग्रेशन सर्टिफिकेट कहते हैं, है ना। माइग्रेशन सर्टिफिकेट जो है साथ में दिया जाता है जब बारहवीं विद्यार्थी पास आउट हो जाता है तब। इसी प्रकार ओपन विद्यार्थियों को भी मार्कशीट के साथ ही जो है माइग्रेशन सर्टिफिकेट दिया जाता है। यदि किसी विद्यार्थी को माइग्रेशन नहीं मिल पाया होगा किसी भी कारणवश, तो वे जहाँ भी पढ़ाई किए होंगे वहाँ पर जाकर माइग्रेशन के लिए आवेदन दे सकते हैं, या वे जो है छत्तीसगढ़ शिक्षा मंडल रायपुर में भी जाकर आवेदन कर सकते हैं, है ना, माइग्रेशन सर्टिफिकेट के लिए। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट का एक आवेदन प्रारूप पत्र होता है दोस्तों, जिसको आपको स्क्रीन में मैं लगा दिया हूँ, देख लीजिए, ठीक है। इसको भर कर आपको जो है जमा करना पड़ सकता है यदि माइग्रेशन नहीं मिला होगा तो। यदि आप चार साल पाँच साल पहले पढ़े होंगे और अभी माइग्रेशन की आवश्यकता है तो आप अपने अपने स्टेट बोर्ड में जो है जो शिक्षा मंडल होता है वहाँ पर जाकर आप आवेदन कर सकते हैं माइग्रेशन सर्टिफिकेट के लिए, है ना। तो इसके लिए कम से कम सौ से डेढ़ सौ रुपये चार्जेस लगते हैं, जिसको आपको बैंक चालान जमा करना होता है। तो माइग्रेशन सर्टिफिकेट प्राप्त करने के लिए आपको अपने बोर्ड शिक्षा मंडल में जो है कॉन्टेक्ट करना पड़ेगा और एक आवेदन देना होगा, तब आपको जो है माइग्रेशन सर्टिफिकेट प्राप्त हो जाएगा, ठीक है। तो।